पास अम, शरीयत लेने के लिए तो शौक है लेकिन सवाल भी नहीं करना आता आपके जैसे बंदे से और सर भी खा के चले जाते हैं तो मेरे दो तीन क्वेश्चन है अगर आप जवाब दे दें। तो अ, पहले
आवाज़ इनकी एडम इनकी आवाज़ सादिया जैसी नहीं लग रही?
अ, sahil भाई आपको जिसके जैसे भी लगे आप प्लीज़ थोड़ी देर चुप कर जाएंगे मेरे दो तीन क्वेश्चन और मैं हॉस्पिटल में हूँ इस वक्त ना ठीक है?
चलिए।
और मुझे ये क्वेश्चन करने हैं हर हाल में क्योंकि
आवाज़ ही बंद करा दी आपने मेरी, मैं एकदम म्यूट करके बैठ जाता हूँ।
अ, नहीं मुझे ये बहुत अहम क्वेश्चन है मैं फिर कभी बताऊंगी क्यों है मैं लेकिन है शरिया शरिया is very important कि उस पर हाँ क्वेश्चन क्या अ, आप वो जो लफ्ज़ बार बार बोल रहे थे मुझे उसका मतलब नहीं आता पहले मुझे उसका मतलब जानना है मुज्तहिदीन जो अभी एक बंदा अभी जस्ट कट करके गया और वो पूछ रहा था उसका क्या मतलब है आपने कहा जाके देखो प्लीज मुझे बताओगे कि उसका क्या मतलब है?
जल्दी से स्पीड अप क्वेश्चन। एक ऐसा बंदा जो कि इस्लामिक लॉ पे अथॉरिटी रखता है, जिसको अथॉरिटेटिव कहते हैं, जो कि पढ़ा लिखा है इस्लाम इस्लामिक कवानीन के ऊपर। आपके इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम हम्बल, ये सारे के सारे मुज्तहिदीन में से। Next next question.
Okay दूसरी बात अ, आपने शुरू में बोला था कि उलुल अमर जो है, Quran की आयत आपने ऐड
उलुल अमर Quran के अंदर है, Quran कहता है कि उलुल अमर से पूछें। अल्लाह और उसके रसूल और जो उलुल अमर हैं उनके पास से जाके इंफॉर्मेशन लें, क्योंकि आप खुद जो है बाबा जी के ठुल्ले हैं, आप खुद नहीं कुछ निकाल सकते, आपको यहाँ से ही लेना पड़ेगा जो कि आपके स्कॉलर्स हैं,
यहाँ पे नहीं नहीं क्वेश्चन is क्वेश्चन ये है कि उलुल अमर और ये जो आपने दूसरी कैटेगरी बताई है मुज्तहिदीन वाली इनमें इनमें फर्क है?
जो आपके इस्लामिक, जो आपके नहीं, वो शर, वो ना, शरिया देंगे, उलुल अमर नाफिज करेंगे।
ओके वो शरियत देंगे वो नाफिज करेंगे।
Quran चैप्टर नंबर फोर आयत नंबर 115।
ठीक है ओके समझ आ गई। दूसरा अ, तीसरी बात कि अ,
उलुल अमर कहते हैं जो अथॉरिटी में होते हैं, who are in the authority, जो इस्लामिक अथॉरिटी के अंदर है।
जो लेकिन उसका गवर्नमेंट से जो म- किसी कंट्री की गवर्नमेंट होती है उसको तो उलुल कोई ताल्लुक नहीं।
किसी गवर्नमेंट गवर्नमेंट से उसका कोई ताल्लुक नहीं है, वो इस्लामिक इस्लामिक शरा के लोग हैं।
ठीक है हो गया क्लियर बात की। अब एक और बात के अ, हजरत मोहम्मद के टाइम में शरिया नाफिज हुई थी जो अभी इस वक्त एग्जिस्ट कर
तो और क्या था वो वो उसने किसने नाफिज उसने नाफिज नहीं की थी?
नहीं नहीं क्वेश्चन ये है कि जो जिस जिस रूल्स पे आज ये मुस्लिम लोग अप्लाई करते हैं शरिया को क्या इन ये सारे रूल्स उस टाइम पे अप्लाई थे? सेम एज it is मेरा मतलब है।
अ, जो उस टाइम पे नाफिज थे तो वो तभी तो आपने लिया, वरना कहाँ से लिए आपने? जितने भी शरा लिए इन्होंने, ये कहाँ से लिए इन्होंने, कहाँ से लिए?
जी जी मुझे नहीं मैं आप जितनी मैंने आपकी स्ट्रीम सुनी है उससे मुझे आपकी स्ट्रीम से मुझे पता चला है कि वो हजरत मोहम्मद
मैं वही बता रहा हूँ, इस Quran, हाँ जी, Quran, हदीस, सीरा और फिर बाद में आपके जो पांच चारों मेन खुलफाए राशिदीन हैं वहां से।
जी नहीं आ,
और मुसलमान मोहम्मद के टाइम के ऊपर शरीयत किस्तों में आ रही थी, तेईस सालों में किस्तों में आई है। कुछ चीजें शुरू में थी, कुछ नहीं थी, कुछ आहिस्ता आहिस्ता ऐड हुई हैं, कुछ चेंज हुई हैं। इसीलिए आपके पास नासिख और मनसूख का कॉन्सेप्ट आता है। Next question.
क्या फिर इसको उम, जब जब इसमें इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं कि वो तेईस साल में जाके हो रही थी, तो फिर तो आप उसे मुकम्मल शरीयत जो हज़रत मोहम्मद ने अपने टाइम में नाफ़िज़ की, तो नहीं कह सकते।
तो आ, आखिरी साल में आखिरी साल में नाफ़िज़ हो गई थी ना, इसी वजह से तमाम सहाबा कराम ने जो आपके पांचों खुलफा राशिदीन हैं उन्होंने उसको नाफ़िज़ कराया। नेक्स्ट।
ओके। फिर अगले जो जो खुलफा जो चार खुलफा थे उनके दौर में जो शरीयत नाफिज थी फिर वो वही चली या उसमें कोई तब्दीली आई?
उसमें बाद बाद में एडिशन हुई, इसी वजह से मुज्तहिदीन का इज्तिहाद आता है।
तो अब वो जो ये जो
कोई ऐसी चीज़ जो मोहम्मद के टाइम के ऊपर नहीं हुई, जो कि अब करनी है, उसके ऊपर आपको इज्तिहाद करना पड़ता है।
जी। तो क्या ये रूल आज तक के लिए है?
ये आज तक के लिए है, लेकिन अगर मोहम्मद के टाइम पे वो हो गया हुआ है और as it is black and white में है तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते।
तो फिर ये मुज्तहिदीन आज के दौर में क्या करेंगे अगर कोई इस तरह
जब कोई नई चीज़ आएगी, फॉर एग्जांपल मोबाइल फ़ोन मोहम्मद के ज़माने में नहीं था, क्या हमें मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए?
जी।
इसके ऊपर इज्तिहाद होगा।
हाँ जी, हाँ जी। जी। तो ये कौन जी जी बिल्कुल।
मोहम्मद के टाइम में नहीं ना था, ठीक है?
हाँ जी।
चोर का हाथ काट देना चाहिए, ये हदूद अल्लाह के अंदर है, इसको बदल नहीं सकते।
जी।
कितने पैसों में काट देना चाहिए, इसके अंदर तकरार है। कुछ कहते हैं पाँच दिरहम, कुछ कहते हैं चार दिरहम, कुछ कहते हैं चौथाई दिनार, तो वगैरह वगैरह। इसके ऊपर मुज्तहिदीन का एग्रीमेंट हो सकता है कि हाँ भाई इतने पैसों पे काट देना चाहिए।
लेकिन अ,
आजकल के ज़माने में दिरहम नहीं चलता, आजकल के ज़माने में उसकी सोने के बराबर उसका इक्विवेलेंस निकालते हैं कि एक चौथाई दिनार में उस वक्त कितना कितना सोना आता था, इतना मिनिमम अगर सोना होगा, चोरी करेगा तो उसका हाथ काट देना चाहिए शरा के मुताबिक, क्योंकि दिनार और दिरहम के ऊपर बात नहीं होती।
वो वो मैंने आपकी स्ट्रीम सुनी है।
इसी वजह ये तो इज्तिहाद आपका इस चीज़ के ऊपर होगा, इस चीज़ के ऊपर इज्तिहाद होगा।
वो मैंने आपकी स्ट्रीम सुनी है, समझ आई मुझे।
नई चीज़ जो आ जाएगी उसके ऊपर इज्तिहाद होगा, जो मोहम्मद के ज़माने में हो गया उसके ऊपर इज्तिहाद नहीं होता। नेक्स्ट।
ओके, जो मोहम्मद के ज़माने में हो गया उसके ऊपर नहीं, लेकिन जो उसके बाद आएंगी चीज़ें ओके।
जी नेक्स्ट।
तो फिर अ, लेकिन मसला एक यहाँ पे एक जो मसला आ- आता है वो ये भी है कि इस्लामी शरीयत के कवानीन अगर हम ये कहें कि हज़रत मोहम्मद की सीरा से थे तो हज़रत जी जी एक सेकंड।
चेंज नहीं होते, वो चेंज नहीं होंगे, जो मोहम्मद के टाइम पे हो गए, जो उन्होंने फॉलो कर दिया, जो कह दिया कर दिया, वो चेंज नहीं होंगे।
हाँ नहीं ठीक है ठीक है हो गया ये बात क्लियर हो गई ना। लेकिन हज़रत मोहम्मद ने तो कहा था कि मैं मैं, मैं तुम्हारा जो दीन है वो मुकम्मल कर दिया जो आखिरी खुतबा था उसके मुताबिक।
जी आखिरी में किया था ना उसने, उसके बाद भी आयतें आई थी, वो कुरान चैप्टर नंबर फाइव की आयतें हैं, उसके बाद कुरान चैप्टर नंबर नाइन में भी उसने बहुत सारा कुछ किया, उस आयतों के बाद भी आयतें आई, तो उसके बाद बहुत ढेर सारी आयतें आई थी, कोई मसला नहीं है।
हाँ हाँ जी।
नेक्स्ट।
नहीं मतलब आप कह रहे हैं कि जिस दिन वो आखिरी खुतबा दिया था
कुरान चैप्टर नंबर फाइव के ही जो आयत आई थी उसके बाद बहुत ढेर सारी आयतें आई हैं बीबी, आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन। टॉपिक चेंज हो रहा है।
तो फिर शरिया कैसे बन- नहीं शरीयत कैसे फिर बन सकती है जब च- ची- चीज मुकम्मल ही नहीं हो रही थी हज़रत मोहम्मद के दौर में?
आप अब अब मुझे अब मुझे सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये हो गया कि आप मुसलमान नहीं हैं।
नहीं नहीं मुसलमान हूं तो पूछ रही हूँ ना कि मैंने तो कुरान को कुरान जो कि दीन है।
नहीं, कुरान से शरीयत निकलती ही नहीं ना, कुरान में शरीयत है कहाँ? गिव मी वन सिंगल शरीयत फ्रॉम कुरान।
तो फिर हज़रत मोहम्मद के ले, लेकिन हज़रत मोह-
किसने कहा कुरान में शरीयत है? कोई एक शरीयत का एक कानून मुझे कुरान से साबित कर दे हंड्रेड परसेंट।
ओके नहीं कर सी किया जा सकता लेकिन हज़रत मोहम्मद का हर अमल हज़रत मोहम्मद का तो हर अमल कुरान के मुताबिक है फिर वो कैसे मैच कैसे करे?
बेहतरीन। तो शरीयत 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 कुरान किसने कहा है कुरान के मुताबिक है?
वो खुद बोल के गए हैं।
कौन बोल के गया है कि मेरा हर मजहब कुरान के मुताबिक है?
हज़रत मोहम्मद हज़रत हज़रत मोहम्मद ने खुद हर जगह पे अपनी अपने यही लिखा है।
किसने कहा है? ओके परफेक्ट। मुझे बताओ जब उसने नमाज पढ़ी कुरान के अंदर नमाज पढ़ने का तरीका लिखा?
नहीं लिखा।
फिर तो कुरान के मुताबिक कैसे हुआ उसका हर अमल?
मतलब कहा तो यही जाता है ना हम मुसलमानों को।
नहीं, नहीं कहा जाता, नहीं कहा जाता। फिर कुरान मोहम्मद को खुद कहता है, मोहम्मद कैसे तुमने हराम कर दिया उन चीजों को जिस चीज को हमने हलाल ठहराया है। कुरान की आयत है।
बिल्कुल है, बिल्कुल है।
तो फिर मोहम्मद का हर अमल कुरान के मुताबिक कैसे हुआ? कुरान तो खुद गवाही दे रहा है कि मोहम्मद के कई अमाल कुरान के मुताबिक नहीं है। कुरान गवाही खुद दे रहा है कि मोहम्मद तुमने कैसे किसी चीज को हराम कर दिया जिसको हमने हलाल ठहरा दिया है।
तो वो
इसका मतलब है मोहम्मद का वो अमल, चाहे वो कोई सा भी अमल था, इररेलेवेंट के अमल कौन सा था, वो पर्टिकुलर अमल कुरान के मुताबिक नहीं था।
ये
कुरान खुद गवाही देता है। How dare you made it haram when we made it halal.
Okay ठीक है। तो फिर जो कुरान से बाहर चीजें जब अगला दौर आना था तो अल्लाह ताला को तो ये पता है ना कि आने वाले दौर में चीजें बदलेंगी, तो फिर शरिया कैसे?
अल्लाह ताला को मैंगो का भी नहीं पता, I don't care about that. अल्लाह ताला ने इसी वजह से आपको इज्तिहाद दिया है कि अब आप उलुल अमर से इज्तिहाद ले सकते हो, इसीलिए इज्तिहाद दिया।
नहीं नहीं, तो फिर इज्तिहाद तो इज्तिहाद तो दीन से अलग चीज है ना।
नहीं, दीन से अलग चीज है, दीन का जुज़ है इज्तिहाद, लेकिन जो Mohammad ने कर दिया और कह दिया वो मॉडिफाई नहीं होगा, उससे आगे हो सकता है इज्तिहाद, आगे की चीजों पे हो सकता है।
इज्तिहाद I don't understand मुझे। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट बात मुझे अंडरस्टैंड करनी है कि इस्लाम के मुताबिक अगर बहैसियत मुसलमान आप किसी ऐसे मुल्क में रहते हैं जहाँ कोई शरीयत नहीं है, तो क्या आपको इस्लाम के मुत-
तो माइग्रेशन कर ले, चैप्टर नंबर फोर की आयत है, अगर आप उस पर नहीं करा सकते माइग्रेशन कर ले, वहां से निकल जाए, दफा हो जाए वहां से।
नहीं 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 क्वेश्चन आख, क्वेश्चन आखिर में आ रहा है।
कुरान कहता है, कुरान कहता है फरिश्ते पूछेंगे जब उन्हें पकड़ के लेके जाएंगे ना जहन्नम की तरफ, तो फरिश्ते पूछेंगे कि तुम लोगों के हिजरत नहीं कर सकते थे क्या, हिजरत कर लेते। कुरान कहता है, मैं नहीं कहता।
नहीं नहीं, क्वेश्चन आखिर में है।
क्या अल्लाह की ज़मीन वसी नहीं थी?
हाँ वो आयत पूरी कर दी आपने, thank you sahil भाई।
आपको इस्लाम के मुताबिक मुल्क के कवानीन अ, को को अ, के मुताबिक मामला देखना चाहिए या या शरीयत के मुताबिक देखना चाहिए?
नहीं लिखा हुआ कहीं पे, नहीं लिखा हुआ कहीं पे, कहीं नहीं लिखा हुआ वहां पे।
यानी नहीं नहीं, अ, एडम भाई सवाल ये है कि एक मुसलमान को
सवाल का जवाब मैंने पहले ही आपको दे दिया, बीबी लिखा नहीं हुआ। अगर वो आपको शरीयत के मुताबिक नहीं चलने दे रहे तो हिजरत कर लें उस मुल्क के कानून के।
तो फिर दुनिया तो ये पॉसिबल ही नहीं है ना हर इंसान के लिए कि वो शरीयत के वो शरीयत को फॉलो।
अल्लाह से पूछे ना, मुझसे क्यों पूछ रही हैं? कुरान में अल्लाह कह रहा है।
तो फिर आप इस्लाम बता रहे हैं ना, मैं आ- आपसे पूछूंगी जो इस्लाम बता रहे हैं।
हाँ तो अल्लाह, वो तो अभी तो मैं साबित कर रहा हूँ कि अल्लाह एक झूठा खुदा है। अगर वो खुदा होता तो उसे पता होता कि देयर इज अ टाइम जो कि आने वाला है जिसमें हिजरत करना इतनी आसान नहीं है जितनी सातवीं सदी में आसान थी।
हाँ
तो अल्लाह जो है वो दो नंबर खुदा है ना, उसको पता होना चाहिए इतना ही बात।
ठीक है। तो या genau exactly मेरा क्वेश्चन है कि ये तो फिर नहीं आ- आखिरी बात, कुरान या इस्लाम के मुताबिक मुल्क के कानून की क्या हैसियत?
चले बड़ी मेहरबानी, thank you so very much. आगे चलने दें हमें। There is nothing called country in Islam. Islam, Quran, Islam जो है ना आपको दो ही कंट्रीज दिखाती है, अ, दारुल हरब, दारुल इस्लाम, that's it, full stop, tata bye bye. तीसरी कंट्री है ही नहीं, कंट्री का कॉन्सेप्ट ही नहीं है। या तो आप इस्लाम के घर में हैं या आप दुश्मनों के घर में हैं, फुल स्टॉप।
ये भी ये ये तो फिर बिल्कुल भी अंडरस्टैंड करने वाली सिचुएशन ही नहीं है कि इसको आप
नेक्स्ट। तो किसने कहा है कि आप कुरान माने? छोड़ देना Islam, bye bye, tata. That's what Islam is all about, that's what Sharia is all about. तभी तो मैं कह रहा हूँ, ये स्ट्रीम क्यों रख रहा हूं मैं, और ये सिर्फ पार्ट वन है, आप देख लें इस वक्त ऑलरेडी मैंने लिख दिया हुआ है पार्ट वन, इसका पार्ट टू भी बनना है, इसका पार्ट थ्री भी बनना है, इसका पार्ट फोर भी बनना है।
वो तो
मैं एक एक तरीके से सब कुछ साबित करूंगा।
ठीक है, ओके।
आप यहाँ पे सवाल करती जा रही हैं, चीजों को बिला वजह ओपन करती जा रही हैं ज्यादा, जिनको अभी इतनी जल्दी ओपन नहीं होना चाहिए। मैं मुसलमानों से पूछ रहा हूँ, let them answer.
Okay ठीक है, मैं स्टॉप करती हूँ फिर। मुझे अ, आज की स्ट्रीम में क्योंकि ये बेसिक क्वेश्चन थे मेरे नज़दीक और ये किए नहीं गए थे और इसलिए मैंने
चले बड़ी मेहरबानी, नेक्स्ट टाइम पढ़ पढ़ा के आइएगा बीबी दीदी, thank you, ओके हाफिज।
okay चलें ठीक है, वापस।
जी sahil भाई।
हाँ भाई, मेरा मुंह टेप लगा दिया था मैंने, अभी खोल लिया।
जी वो उन्होंने टेप लगाया था, लेकिन मैंने कहा कि आप खोल लें यार, वो मैंने कहा रैपिड फायर में सवाल कर लें, जाके जितनी तेजी से करेंगे उतनी उतनी देरी से हम जो है ना नेक्स्ट पॉइंट पे पहुंच सकेंगे। लेकिन सवाल उनके काफी जेन्युइन थे, लेकिन
हाँ, कल भी उन्होंने बहुत अच्छा पॉइंट लेके आए थे।
सवाल उनके बहुत जेन्युइन सवाल थे और अच्छा लगा। लेकिन बात यह है कि वो फिर मेरे मुंह से वो बातें करवा रही थी जिनके लिए फिर अब मुसलों ने आके ना अब उन बातों को पकड़ के घुमन केरी मारनी और असल मुद्दे पे नहीं आना। तो इस वजह से मैं जो ना अभी जवाब देना नहीं चाहता, लेकिन उनके सवाल इतने जेन्युइन थे कि मैं कहा यार चलो कोई बात नहीं, that's good, let's, uh, let's talk about that. जी sahil भाई क्या कहना चाहते हैं, फिर आगे चलते हैं थोड़ा सा।
नहीं, अ, कुछ सुपर चैट्स ले लेते हैं, मैं सुपर चैट लेता हूँ, आप थोड़ा सा हाँ, रेस्ट ले लो, पानी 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 वानी पी ले आप, फिर हम कॉलर्स को लेंगे।
चलें आप ले लें, मैं थोड़ा सा पानी, पानी का बंदोबस्त करता हूँ। जी।
नोरीन बरकत जी कह रही है hi brothers, this this Emmy is German speaking, thank you so very much Noreen ji, हम समझ गए थे। डेक्स जी कह रहे हैं Adam Seeker will Muslims in India push Sharia law majority. भाई उसी पे तो स्ट्रीम है ना डेक्स भाई। देखिए सिर्फ इंडियन की बात नहीं है, मुसलमान किधर भी हो आप, अ, इधर का ले लीजिए, यूरोप का ले लीजिए, वेस्टर्न कंट्रीज ले लीजिए, हर जगह का मोमिन चाहता है शरिया आए, शरिया आए, शरिया आए, क्योंकि अल्लाह खुद कहता है ना कुरान में, सारा का सारा दीन अल्लाह का होना चाहिए, तब तक लड़ाई करना है।
जी।
यहाँ स्ट्रीम करने का मकसद ये है कि भाई मोमिनों को पता तो चले कि शरिया है क्या, और ये जानना कि उनको है कितना पता। तो हर कोई चाहता है, इंडिया की बात नहीं है, हर कोई चाहता है कि जो जिस कंट्री में है वो शरिया कंप्लायंट हो जाए।
सिडेक्स गेमिंग कह रहे हैं Sadaf leave Islam and marry <laughs> with Sahil and क्या है S T vlog and YouTube.
और उस
Thank you so much. Gangadhari Shaktimaan, thank you so very much for लाल मिर्ची। कह रहे हैं एडम स्ट्रिक्ट और गुस्से वाले टीचर से हर स्टूडेंट डरता है, वो आगे क्वेश्चंस नहीं पूछता जिससे स्टूडेंट का लॉजिक कभी क्लियर नहीं होता। अगर आप गुस्सा होते रहेंगे तो इस्लाम के लॉजिक कभी आप क्लियर नहीं कर पाएंगे, नो मैटर आपको जितना भी नॉलेज हो। अभी इसका जवाब तो एडम ही देगा।
गंगाधर भाई देखें कितने लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं इसी नॉलेज को लेके। यहाँ पे स्ट्रीम में बैठे बैठे बंदे को आप नॉन मुस्लिम करना मेरा काम नहीं है। मेरा काम यह है कि वो मेरे सवालों को लेके रिसर्च करें। गंगाधर मैं आपको बताऊं, जो बंदा मेरे चैनल को देख के इस्लाम छोड़ता है ना, वो कभी वापस इस्लाम में नहीं जा सकता। ये वो वाली डज है, जब वो ये डज उसको पड़ती है ना, वो इस्लाम में जा नहीं सकता क्योंकि वो पूरा रिसर्च करके छोड़ेगा, उसके बाद कोई जवाब नहीं रहेगा। ठीक है, तो इसी को समझें कि ये डिफरेंट तरीके से स्टाइल है। sahil भाई का स्टाइल फर्क है, मेरा स्टाइल फर्क है, but seriously speaking it works. मैं सिर्फ ये देख रहा हूँ कि it works and
Yes, every style works. Karamjeet Rehal साहब कह रहे हैं एडम भाई love it when you speak in Punjabi, thank you so very much भाई। आदित्य भाई कह रहे हैं हदीस प्रॉफिट बोले स्लेव को गिफ्ट करो ना के फ्री। हाँ, एक हदीस हम वो बार बार दिखाते हैं, thank you so very much. Mars incoming भाई कह रहे हैं 81,000 plus Pakistani lost their lives and had to invest dollar hundred billion plus in our war on terror against Taliban whom aim to impose Sharia in Pakistan. True. Aditya भाई कह रहे हैं नॉर्थ कोरियंस को इस्लाम लफ्ज भी नहीं पता, नॉर्थ कोरियंस को बाहर जाना भी बैन है, फरिश्ते क्या पूछेंगे उनसे। <laughs> उनका क्या <laughs> फरिश्तों की भी एंट्री नहीं है उधर। <laughs>
कोई नहीं आ सकता, कोई नहीं आ सकता।
वहां फरिश्ते जिन विन कोई कोई दखल दखल नहीं कर सकते उधर। दी सैजिटेरियन कह रही हैं सादिया दी आपके क्वेश्चंस बहुत जबरदस्त होते हैं, I would suggest you to ask it from Muslim उलमास, उनको आप लाजवाब कर सकते हो। Very good idea. On crypto with Hemant sahil, please share your Twitter link in chat. भाई मैंने किया था यार, मैं अभी रुक जाओ, सुपर चैट लेने के बाद मैं फिर से करता हूँ। Lucky OP, thank you so very much for your contribution. S S भाई कह रहे sahil टू साइदा के पीछे ही पीछे ही पड़ गया। <laughs> मार्स इनकमिंग भाई कह रहे हैं read the most authoritative book on Sharia, the Reliance of the Traveller और Umdat Salik in Arabic. One needs a strong stomach while reading this, specially the section on divorce, sex with prepubescent children and jihad. Thank you so very much Mars भाई। हिंदू खतीक कसाई भाई कह रहे हैं एडम भाई आप गुस्सा मत करो, करा करो प्लीज, जहां वाजिब होगा गुस्सा वहां करना भी चाहिए भाई।
सॉरी यार, सॉरी यार, मैं तो आज sahil, मैं तो आज काफी ठंडा था, फिर भी लोग क्यों कह रहे हैं मैं गुस्सा कर रहा हूँ यार?
बहुत बहुत ठंड भाई, मैंने सैल्यूट क्यों किया आके?
सैल्यूट उसी वजह से किया ना।
मैं हैरान हूँ कि लोगों को अभी भी मैं गुस्से में लग रहा हूँ यार। <laughs> कमाल हो गई है।
<laughs> Sandeep Singh, Adam and Sahil all for humanity, thank you so very much. Amit Sharma कह रहे हैं एडम विराट एंड sahil Dhoni है, aggression and cold, thank you so very much. अरे अनाहक जी भी आई है, कह रहे नजराना कबूल फरमाए, आप सबको देखकर खुशी हुई, हमको आपको देखकर भी खुशी हुई। स्नार्की गॉब्लिन भाई thank you so very much. Aditya भाई कह रहे हैं here many Muslim see adult videos, क्या सजा इन शरिया। अब उस टाइम पे अडल्ट वीडियोस थी नहीं ना भाई, <laughs> इस वजह से मुज्तहिद की जरूरत है।
आंख
अभी जो पहले वाली बीबी, बीबी जो है वो सवाल कर रही थी ना, तो उसका ये एक प्राइम एग्जाम्पल है। रसूलुल्लाह के जमाने में कोई अडल्ट वीडियोस तो होती नहीं थी, तो मुज्तहिद फिर बताएंगे आपको।
तो आपको लाइव देखना पड़ेगा। <laughs> लाइव देखना पड़ेगा।
<laughs> दी सैजिटेरियन कह रहे हैं, Adam, Adam sir sahil sir से सदफ का भूत उतारो। <laughs> अरे नहीं है भूत यार। The devil भाई कह रहे हैं example of team work, Sadaf के साथ sahil की निकाह साजिद करवाएगा और डिवोर्स के बाद एडम हलाला करेगा। <laughs> कहाँ तक सोच ले रहे हो यार।
ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह यार।
आदित्य भाई कह रहे हैं शरिया में सजा फॉर नो रोजा, here few Muslims no रोजा। यार हमने एक क्लिप चलाई थी कि अगर कोई जानबूझ के रोजा छोड़ता है और खाता पीता है तो इस्लामिक कानून के हिसाब से जो हाकिम होगा वो उसको कत्ल की सजा देगा। ये जब हमने स्ट्रीम की थी रमजान के ऊपर, तभी मैंने कुछ आलिमों की वीडियोस बताई थी इस पर। कोई ना जाने बनु कुरैजा के काफिले में बच्चों और बड़े आदमी का पता रसूल कैसा लगाते थे, चड्डी खोलकर, और उस समय जो पजामा होता था वो खोलकर। Sunny ji thank you so very much. Wish भाई करंटली कोई कंट्री में कंप्लीट शरिया है नहीं है, कोई भी कंपनी, अ, कंपनी बोल रहा हूँ, कोई भी दुनिया की ऐसी कंट्री एज ऑफ now मेरे इल्म में नहीं है, एडम आपके इल्म में होगी तो बताना, जिसमें कंप्लीट शरिया इंप्लीमेंटेड हो।
कंट्री में इस वक्त नहीं सर, इस वक्त तो कोई नहीं है। जो था वो अमेरिका ने तोड़ दिया जब उन्होंने आ, सऊदी अरेबिया जो कि पहले हिजाज था उसको सऊदी गवर्नमेंट के हाथ दिया, यानी सऊदी बादशाह के हाथ दिया, तो उन्होंने वहां से भी शरिया रिमूव कर दिया, स्लो डाउन कर दिया। शरिया में जो चीज़ें लिखी हुई हैं पार्ट टू में आपको दिखाऊंगा स्लेवरी के ऊपर, और जब आप वो देखेंगे ना स्लेवरी के बारे में, जब आपको बताऊंगा शरिया के मुताबिक, वो तभी उन्होंने सऊदी अरेबिया ने सबसे एंड में स्लेवरी खत्म की थी। You will be amazed कि इस्लामिक स्लेवरी कितनी घिनौनी और कितनी बेगैरत है। ये जो समझाते हैं ना हम लोगों को आके कि इस्लामिक स्लेवरी, स्लेव के बड़ा बड़ा अच्छा, स्लेव के साथ बड़ा अच्छा, you will see कितनी घिनौनी है वो। बट एनी how 4800 लोग लाइव देख रहे हैं, प्लीज शेयर करें सर।
क्या बात है,
आज 5000 को क्रॉस कर ही दें हम।
कर जाएंगे अभी थोड़ी देर में हो जाएगा। Ex Muslim Abdul भाई कह रहे हैं sahil भाई don't have high expectation from Twitter because Twitter is also secular. Former US president Donald Donald Trump is best <laughs> example, no harm trying. Thank you so very much. असल में बहुत बड़े बड़े लोग अब्दुल भाई वो ट्विटर के खिलाड़ी है, तो इस वजह से वहां पे भी अपनी पकड़ रखना जरूरी है। And that's why we have started. मैं भी उसमें कोशिश कर रहा हूँ थोड़ा प्रेजेंस बनाने की, एडम साहब भी कर रहे हैं, so that we can target new people and you know the influential people. Snarky goblin भाई कह रहे हैं एडम एंड sahil भाई, मैं अब आप दोनों का बड़ा को बड़ा भाई मानता हूं, as I don't have a sibling, आप दोनों से सीखने को मिलता है। Thank you so very much भाई। हिंदू खती कसाई भाई कह रहे हैं एडम भाई और sahil भाई की जोड़ी नंबर एक, खुश रहो स्वस्थ रहो अच्छे दोनों भाई। Thank you so very much.
धन्यवाद sir.
Manisha, Adam and Sahil, please make use of uh, YouTube polls on your channels. Polls increase reach and engagement even with non-subscribers. ठीक है, अच्छा आइडिया है। Snarky Goblin, King of Murtad, salute you. Thank you so very much, Snarky भाई। WBS कह रहे हैं एडम और sahil भाई Quran और हदीस से इस्लाम के बारे में कोई बुक बता दे जिसे पढ़ के लोग इस्लाम की हिस्ट्री और गलत बातें जो इस्लाम में जायज़ है उसके बारे में जान सके। प्राइम एग्जांपल जो रिलायंस ऑफ ट्रैवलर हम बात कर रहे हैं, अगर शरिया का रूल्स विल्स देखना है as per Shafi'i school of thought, तो आप वो बुक, क्योंकि उसकी इंग्लिश ट्रांसलेशन मौजूद है और इजीली आपको गूगल पे मिल जाएगी PDF, so you can go through it, download and go through it. Venkatesh Iyer, IRPC India channel is roaring Sahil. अरे करने दो ना यार छोटा क्रिकेट को, कोई मुश्किल नहीं। डेटा टेक फ्लिक्स, मेरे दो सुपर चैट मिस हो गए बट स्ट्रीम is great. भाई आएंगे आएंगे, सबके सुपर चैट आएंगे, टेंशन ना ले। और अभी तो thanks to stream yard के हमको जो एक आ, मेहनत करनी पड़ती थी ढूंढ ढूंढ के सुपर चैट स्टार मार्क करने की, वो अब नहीं करनी पड़ती है, because recently StreamYard has added this new future feature wherein आप जैसे ही सुपर चैट भेजोगे वो ऑटोमेटिकली ऑटो स्टार हो जाएगा।
मार्क हो जाएगी। यस।
आरडी भाई, हलाला सुनते ही रिले रेस विजुअल आ जाता है। <laughs> सही बोले, डंडी उसके हाथ में, फिर तीसरे के हाथ में, फिर चौथे के हाथ में। लेकिन रिले में आप देखो, रिले में डंडी जो है घूम घूम के पहले वाले के पास नहीं आती है। हलाला में होल मकसद ये होता है कि पहले वाले के पास आए। आप समझिए इसको।
हम्म।
गॉडगन, sahil ने एडम को ट्विटर पे फॉलो नहीं किया। अबे भाई, क्योंकि मैं ट्विटर पे अभी एक्टिव हुआ ही नहीं हूं।
नहीं, sahil की पिटाई हो जाएगी यहाँ पे। <laughs> sahil लोगों ने ये तक देख लिया है कि तू मेरे को फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा।
<laughs>
यार लेवल है यार।
अच्छा तुमको बताऊं कि आ, सिर्फ एक ही इंसान को मैं फॉलो कर रहा हूं, लेकिन कभी उनके पोस्ट वोस्ट देखा नहीं है मैंने। और वो उसकी वजह ये है क्योंकि उन्होंने मेरा मोबाइल लेके अपने आप को ही फॉलो कर लिए।
Okay, Sahil, you need to keep <laughs> you need to keep following people.
तो <laughs>
The more you follow people, the more people will follow you.
I know that.
Twitter इसी तरीके से चलता है असल में। So that's just an FYI.
सही।
अच्छा अ, कुछ सुपर चैट्स रोकते हैं इसके बाद ये आखिरी ले लें।
चलेगा।
ओके।
एक काम करते हैं ना, इसको राउंड नंबर कर लेते हैं, सिक्सटी पे लेके आ जाता हूँ फटाफट।
ओके, ओके, ओके।
केशु भाई लव you Adam भाई, सभी बहनों एंड sahil भाई को राम राम। सर आपको भी राम राम हमारी तरफ से। कौस्तुभ अग्रवाल फ्रॉम मुसलमान बुरा हो सकता है लेकिन इस्लाम मजहब परफेक्ट है, तो हर मुसलमान बुरा इंसान नहीं होता, लेकिन इस्लाम उसे बुरा बनाता है। We all have evolved. Thank you so very much. Black pink कह रहे हैं please don't share subscribe, he still needs, please don't share subscribe, he still needs 2.3। कह रहे भाई ही मींस कि please share and subscribe. Leo भाई कह रहे हैं sahil भाई both the short videos are awesome, thank you so very much. Hindu सनातनी भाई कह रहे हैं पैसा चुराया तो हैंड कट, sahil ने सदफ का दिल चुराया, क्या सजा है? <laughs> मुज्तहिद से पूछेंगे अपन।
अब देख लो क्या काट रहे हैं।
<laughs> R S short videos Adam भाई आपका, आपकी यूपीआई आईडी क्यों नहीं है, प्लीज मेक.
नहीं है सर, नहीं है, नहीं। You want to do that तो आप Patreon join कर सकते हैं, नीचे स्क्रॉल में चल रहा है Patreon, but thank you.
Hindi review. J R, J R भाई सर आप लोग exmuslim sameer को क्यों नहीं बुलाते?
Hindi review Gujarat के अहमदाबाद से
अहमदाबाद से काफी का दोनों भाइयों को केम छो, आपको भी केम छो सर।
केमचो केमचो।
Old Yogi in UK they are not letting Kerala story release. UK में भी दीदी वहां भी पहुंच गई क्या?
अरे दीदी अच्छा ओके।
दीदी का हाथ लगता वहां तक है। चलो ये भी ले लेते हैं, इनका एक ही है।
मोहम्मद एट फेल था मैथ्स में, बिल्कुल सर ये Quran की आयतों से साबित हुआ।
चलो let's, let's come to the discussion again.
जी हमारे साथ जी डब्ल्यू मेन साहब जुड़े हैं। जी सर, जी डब्ल्यू मेन साहब क्या कहना चाहते हैं? शरिया इस्लामिया पढ़ा आपने? G W man, G W man साहब शरिया इस्लामिया पढ़ा आपने? यार आप चुप जिहाद करने आए हैं, निकाल दूं, ब्लॉक कर दूं? चैट में तो आप बहुत बोल रहे थे प्राइवेट चैट में। ओके ताहा साहब आप दोबारा जुड़े हैं सर। आज की स्ट्रीम शरिया इस्लामिया के ऊपर है।
जी आदम भाई।
आप दो तीन जगहों पे गए जहां से मैंने आपको घुमा के सारा कुछ दिखाया कि शरिया इस्लामिया जब तक मुज्तहिदीन आपको नहीं मानेंगे, उनको नहीं पढ़ेंगे, आप इस्लाम को समझ नहीं सकते। अब आपको दोबारा क्या बात करना है? कुछ पढ़ा है आपने अभी? इतनी जल्दी वापस आ गए हैं आप सर?
भाईजान एक्चुअली मैं डिस्कनेक्ट हो गया था एक्सीडेंटली, तो मैं आपको वापस से मैं ऐड हुआ तो बाद में काफी टाइम बाद लेट अभी ऐड री ऐड हुआ हूँ।
सर आपके साथ बात खत्म हो गई थी, बात आपके साथ खत्म हो गई थी।
तो बा, बात अपनी इनकम्प्लीट रह गई। बात एक्चुअली अपनी कंप्लीट।
आपको कुछ मुज्तहिदीन कुछ बोल रहे थे, मैं पूछा कि आपको फिर बाद में कट कट हो गया था।
सर सर सुने सर सुने, अब देखें बात यह है कि आपके साथ मेरी बात कंप्लीट हो गई थी, मेरे मुताबिक कंप्लीट हो गई थी। अगर आपने नहीं सुना आप रिवाइंड में जाकर सुन सकते हैं। अब आपका काम है कि आप शरिया इस्लामिया पढ़ें थोड़ा-सा, आपको पता लगे कि आप क्या मांग रहे हैं।
तो भाईजान माय टेक इज that कि if people get scared of you know like तो चोरियाँ होएगी नहीं जब लोग देखेंगे कि ऐसी पनिशमेंट होती है चोरों की, तो that is actually that is well and good. Just like rapist, rapist को सीधा मार देना चाहिए, but still there is not a law की डायरेक्ट इंसिडेंट you know डायरेक्ट
देखें अगर एक बंदा अंडा चुराता है और उसका हाथ काट दिया जाता है, ठीक है?
नहीं तो डायरेक्टली।
मुझे बताइए कि वो वो दोबारा ज़िंदगी में कैसे और किस तरीके से अपनी कमाई कर सकेगा? जी, ताहा साहब।
सो जो अ, आयत मैंने आपको बताया था 539 का कि रिपेंट है, तो I am I am still I तो मुझे तो my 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 take is that कि I don't वो जो repent and reform ways for re- reform.
छोड़ दें अब आयत को, आयत आयत को छोड़ दें। आपने छोड़ दें। भाई ताहा, Taha, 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 Taha,
So my understanding is that
Taha, मुझे आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं चाहिए।
uh, if he repents, then he's, he'll be forgiven.
ताहा मुझे आपकी Understanding नहीं चाहिए।
Ji?
Who told you कि मैं I am looking for your understanding?
Okay. Mm-hmm.
आपकी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर इस्लाम चलता है या स्कॉलरी एग्रीमेंट के ऊपर इस्लाम चलता है?
Okay, one more statement that you all, uh, मैं अभी रिसेंटली सुन रहा था रिगार्डिंग 497 की uh, sahil भाई ने बताई थी कि uh, जो लोग you know रह जाएंगे और मारे जाएंगे इन नॉन मुस्लिम कंट्री जिसने हिजरत नहीं की, so they will be burning in hell. So I just researched upon this in Quran 497, but then next verse जो है 498, except for the oppressed among men, women, children who cannot devise a plan nor are they directed to a way, तो वो नहीं जलेंगे जहन्नम में।
hmm. कोई फर्क नहीं पड़ता।
So there is incomplete. तो आप आधा वर्स
ऑप्रेस्ड, ऑप्रेस्ड, हेलो भाई, ऑप्रेस्ड की बात हो रही है। अगर आप ऑप्रेस्ड नहीं हैं फिर what's the translation of oppressed? अगर आप ऑप्रेस्ड नहीं हैं फिर शरिया नहीं नाफिज है, आपको ऑप्रेस नहीं किया जा रहा, नमाजें आप पढ़ रहे हो, मस्जिद आप जा रहे हो, लेकिन शरिया इस्लामिया नाफिज नहीं है। चोर के हाथ नहीं काटे जाएंगे, जेल में डाला जाएगा। ऑप्रेस नहीं हो आप, there is a difference. तफसीर पढ़ें दोनों की, आपको पता लगेगा। इसीलिए आपका प्रॉब्लम यही है कि आप अपनी मर्जी से कुरान की तफसीर बनाना चाहते हैं।
एंड,
आपको किसने कहा है कि आप किसी भी शरिया कंट्री के अंदर जहां पे शरिया इवन 50% तक भी नाफिज है, अपनी मर्जी से शरीयत के अंदर कुछ कह सकते हैं? That's the problem with you guys. Indian मुसलमान जो है ना, उनका सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि उन्हें INDIA में फ्रीडम ऑफ स्पीच मिला हुआ है सेक्युलर वैल्यूज की वजह से, और वो कुछ भी बोल देते हैं, उनको अंब का पता नहीं है। और मैं यही पढ़ाना चाह रहा हूँ और यही बताना चाह रहा हूँ तमाम इंडियन मुसलमानों को इस वक्त कि भाई तुम जो चीज़ मांग रहे हो तुम उस चीज़ में रह ही नहीं सकते। तुम लोग जो शरिया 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 डिमांडें कर रहे हो, तुम लोग रह ही नहीं सकते उसके अंदर। तुम लोगों को जितना बचपन से सेक्युलर वैल्यूज के अंदर तुम पले बढ़े हो, तुम जो आजकल कुत्तों की तरह भौंक रहे हो हर जगह पे जाके कि तुम्हें शरीयत चाहिए, तुम लोगों ने शरीयत पढ़ी ही नहीं है। ये जो बातें तुम यहाँ पे कर रहे हो मेरे साथ, तुम ये बात किसी शरिया कंट्री के अंदर कर ही नहीं सकते हो।
So brother, let me about so brother, this uh, जो फोर चैप्टर 97 वर्स की हम जो बात कर रहे हैं, that is related to people who are who are getting killed.
Taha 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 ताहा नहीं हुआ था इस वजह से, झूठ बोल रहे हो नंबर वन।
तो उसकी वजह से इमिग्रेशन हुआ था इन मदीना। तो मैंने मैंने भी उसी में मैंने तफसीर पढ़ा हूँ, उसी में वहाँ पे मेंशन है कि the people of Medina, people of Mecca.
ताहा Taha Taha, you are an idiot. Taha, you are an idiot, let me tell you. ये आयत नाजिल हो रही थी क्योंकि मदीना के ऊपर अटैक कर रहे हैं मक्का वाले और उसमें मुसलमान भी हैं और उनको कहा जा रहा है,
So these are people of Mecca, people who are in Mecca and who are unable to immigrate. ये उनकी बातें करे जा रही है।
तो वो फिर मदीना पे अटैक क्यों कर रहे हैं खोते के बच्चे?
You can read the tafsir of 497, उसमें ये मेंशन है।
नहीं नहीं, एक सेकंड, ताहा ताहा सुनो ज्यादा और बोलो कम। तुमने तफसीर अभी पढ़ी है, मैंने रटी हुई है, ठीक है। INDIA के अंदर रह के आर्मी में ज्वाइन, आर्मी ज्वाइन कर सकते हो तुम एज ए मुसलमान?
हाँ,
कर सकते हो?
INDIA में रह के कौन सी army?
आर्मी, इंडियन आर्मी ज्वाइन कर सकते हो?
As a Muslim I can join Indian army, yes.
Okay, इस आयत की तफसीर के मुताबिक नहीं। क्यों? क्योंकि तुम दारुल हरब में हो, तुम इस वक्त मक्का में हो और पाकिस्तान एक मदनी रियासत है इस्लामिक। तुम अपने मुसलमानों के खिलाफ हिंदुओं, सिखों, काफिरों, मुर्तदों की तरफ से अटैक नहीं कर सकते। ये आयत उसके ऊपर है। इस तुम्हें, तुम जब मरोगे इंडिया आर्मी में रह के लड़ाई करते वक्त, फरिश्ते तुम्हें पकड़ के घसीट के लेके जाएंगे और तुम्हें छितरौल करेंगे। तुम हिजरत क्यों नहीं कर गए थे पाकिस्तान में? वहां पे क्यों थे? तुमने इंडियन आर्मी ज्वाइन क्यों की? ये आयत उसके ऊपर है एक्सप्लिसिटली। उसके अलावा इसकी तीन और असबाबुल नज़ूल भी हैं, लेकिन मेजर असबाबुल नज़ूल इसका ये है। यार भाई प्लीज यार जाके पढ़ो फिर आना। मैंने इसके ऊपर इंडियन न्यूज नेशन के ऊपर, सुदर्शन के ऊपर डिबेट्स की हुई है आपके इंडियन स्कॉलर्स के साथ इस आयत के ऊपर, ठीक है, जो आयत मुझे तुम देना चाह रहे हो, ये मेरी पेट आयत है।
मैंने साबित किया हुआ है कि इंडियन मुसलमान इंडियन आर्मी में ज्वाइन हो के मुल्क की हिफाजत कर ही नहीं सकता, जहन्नम में जाएगा।
This brother this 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 ayat is applied for people. अभी अगर सोचो इंडिया में अगर इंडिया इंडिया में मुसलमानों को मारा जा रहा है तो Muslims then they should be immigrating नहीं तो इमिग्रेट नहीं करना जरूरत है।
No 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 no, ये आयत उसके ऊपर नहीं है।
ये इसमें ये उसी में applicable और अगर मैं मर गया तो अगर मैं मर गया यहाँ पे जहाँ पे मुझे जहाँ पे मुसलमानों को मारा जा रहा है इंडिया में एंड अगर मुझे मारा गया, गया and I still stood here even though if I was not oppressed and you know that way then the angels will be cursing me.
ताहा ताहा, तुम मुसलमान कब बने थे?
मैं agnostic था and then uh, I was into Christianity and Jainism and, uh,
Let me tell you, जब तुम agnostic थे ना, जब तुम agnostic,
and uh, finally and then I finally reverted to Islam.
Okay, तुमने इस्लाम में सो कॉल्ड जो रिवर्जन किया है ना, वो झूठ की बेस के ऊपर किया है, तुम्हें अंब का पता नहीं है इस्लाम का, ठीक है?
Yes, ji. Hmm.
ये जो आयत अभी तुम बोल रहे हो ना, बजाय इसके कि
Brother, you don't know my story, so you please you can't you don't judge. I, I have really I have really closely read Quran what you
Taha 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 listen, Taha listen, listen, you don't know, you don't know Jack, you don't know Jack. मैं आपको कहता हूँ, मेरे चैनल पे जाएँ, जिहाद इन इस्लाम की तीन लाइव स्ट्रीम्स हैं, ठीक है, वो जाके सुन लें, ठीक है? और नेक्स्ट सैटरडे को सेम चैनल पे आइएगा, मैं आपके साथ बात करूँगा और आपको एक्सप्लिसिटली थर्टी मिनट्स दूँगा, लेकिन Phone से बात ना करना, अपने लैपटॉप पे बैठ के बात करना, टाइम निकाल के आना, चाहे रात को बारह बजे आ जाना, एक बजे आ जाना, लैपटॉप पे बैठ के आना।
mm-hmm. Uh, when is the time you're saying?
मैं हर सैटरडे को नौ बजे इंडिया टाइम पे लाइव जाता हूँ, ठीक है? तुम बारह एक बजे दो बजे ज्वाइन करना, रात को सुकून से लैपटॉप पे बैठ के जिस जगह भी ड्राइव करो चले जाना, लेकिन जिहाद इन इस्लाम पार्ट वन टू एंड थ्री मेरे ही चैनल पे है, वो पहले वॉच करना और फिर आना, ठीक है?
Mm-hmm. Mm-hmm. Sure, brother. And uh, in and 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 just one more take, just last uh, last.
next Saturday तुमसे बात करूँगा।
मैंने बहुत लोगों को no, the, बहुत just last brother.
No, don't give me any more take.
La, Quran nine.
नहीं, don't take me any more take. मैंने आपको कहा नहीं, no no don't, ना ना नहीं कर सकते ना आप।
No, it's not about this. I just want to clear a misconception कि Quran verse nine, nine verse.
जब आपने मेरी वीडियो नहीं देखी आप कैसे करेंगे? आपने मेरी वीडियो देखी है?
Uh, brother, brother, see, I, I, मेरे को पता, I'm unsure कि I'll be free on Saturday.
नहीं, don't tell me see, don't tell me see, because जब तुम बोलोगे ना एक स्टेटमेंट, मुझे फिर उसको बताना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, and it will waste my time. आपको मैं कह रहा हूं भाई, जिहाद इन इस्लाम पार्ट वन टू थ्री देख लें, नहीं देखना ना तो मसला खराब हो जाएगा, क्योंकि आप अपने फॉल्सिफाइड नैरेटिव के साथ मेरे साथ आएंगे। तो मैं चाहता हूं कि एक बार देख लें।
Okay, inshallah I'll watch. Inshallah I'll watch. Inshallah I'll watch.
okay, तो नेक्स्ट सैटरडे को रात बारह एक बजे मेरे साथ ज्वाइन करना, ठीक है?
जी.
मैं आपके साथ बात करूंगा इसके ऊपर, ठीक है? मेरी तीनों लाइव स्ट्रीम्स देख लेना।
Brother, मैं but brother, but, uh, but Saturday I'll be I, I am not I'm unsure that this Saturday I'll be free because मैं travel करता हूँ and uh, time का you know schedule.
Friday को फ्री हो?
जी क्या बोल रहे हैं?
फ्राइडे को फ्री हो? फ्राइडे रात को फ्री हो?
सो ऐसे मेरा दिन का schedule it's not fixed because I am travelling here and there I am I am travelling करता हूँ।
Friday रात को हो फ्री?
I'm I'm really I'm sorry, but still, uh, you know, I have your contact.
ओके, कोई बात नहीं, उससे नेक्स्ट सैटरडे को आ जाना,
Uh, I, I'll, I'll email you. I'll email you on this and we'll have a personal talk whatever whenever. Like uh, या तो हम पर्सनली ईमेल पे बात करेंगे इस बारे में।
उससे नेक्स्ट सैटरडे। यार आपके, आपके गाड़ी वाले फोन में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है भाई, अगर नेक्स्ट सैटरडे को नहीं आ सकोगे उससे नेक्स्ट सैटरडे को आ जाना, नहीं आ सकोगे तो फ्राइडे को sahil के चैनल पे आ जाना, ठीक है?
ठीक है। एंड uh, इंशाल्लाह। And one more thing is that कि चैप्टर 9 वर्स 5 में बहुत लोग यू नो खाली।
मैंने आपको दस दफा कहा है कि मत बोलो कि तुम्हारी क्या अंडरस्टैंडिंग है और तुम फिर बोल रहे हो। मैंने बोला है कि अगर तुम कोई अंडरस्टैंडिंग दोगे फिर मुझे उसको सीधा करना पड़ेगा and I will waste my time और मेरा पूरा का पूरा आज की लाइव स्ट्रीम जिहाद पे चली जाएगी और फिर आप वहीं के वहीं बोल रहे हो। कहा सीरियसली यार, go watch and then come back. मैंने आपको कहा मैं आपको कंप्लीट टाइम दूंगा जिहाद पे बोलने के लिए, मैंने आपको बोला है कि आपको कंप्लीट टाइम दूंगा, तो फिर आपको यहाँ पे वन मोर थिंग नहीं करना चाहिए। आप स्ट्रीम छोड़ दें, नेक्स्ट सैटरडे को या उससे नेक्स्ट सैटरडे को आइएगा, आपसे बात करूंगा। जी मिस्टर जी डब्ल्यू मेन बोले,
यहाँ पे दोस्त बैठा हुआ है, जरा उसको दे दें यासिर को।
कोई ऐसे नहीं नीचे बैठा हुआ, चले जी। एक्स मुस्लिम अब्दुल साहब क्या हाल है?
जी भाई शुक्रिया। अ, बढ़िया हूँ sahil भाई, एडम भाई आप कैसे हैं?
सर ठीक ठाक, आप सुनाइए।
ठीक ठाक भाई, आपका क्या हाल चाल?
बेहतर है भाई, पहले से तो बेहतर है।